हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं सब लोग उमीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे जैसे हैं काफी दिनों बाद एक वीडियो लेकर आया हूँ जो के आज हमारे पास एक हैंडसेट है जैसे कि आप देख सकते हैं एक रेड्मी नोट 6 प्रो का हैंडसेट है और इसमें फ्रेंड्स चार्जिंग का रेलिएट फाल्ट है जी हां चार्जिंग का फाल्ट है तो इसमें कैसे इसको रिपेर करना है step by step बताएंगे आपको और बहुत कुछ इसमें आपको सीखने मिलेगा यहांपे फ्रेंड्स आपको बता दूँ हमारे पास जो training phone fix हदरवाद में हम लोग देते हैं step by step guide करते हैं circuit diagram को कैसे read करना है basic से लेकर advance तक यहाँ पर आपको सिखाया जाता है component हो या line tracing fault finding, bad mobile schematic को कैसे read करना है एक IC का data sheet कैसे बनानी है IC कैसे काम करता है क्या signal उसमें आते हैं कहाँ पर voltages आते हैं कहाँ पर primary voltage होते हैं कहाँ पर secondary voltage होते हैं कहाँ पर trinary voltages होते हैं यहाँ पर फ्रेंड सिफ direct shortcut method बिल्कुल नहीं मिलेगा क्योंके फ्रेंड सो mobile का जो काम है इसमें आपको अगर proper circuit level की knowledge रहेगी और दूसरा hand skill का काम रहेगा अगर आपके पास कोई भी charging related fault आता है तो यह वीडियो पूरा देखिए आप उमीद करता हूँ आप इसको follow करेंगे बहुत सारे hand setup रिपेर कर सकते हैं तो इसमें आपको मैं circuit diagram के throw भी बताऊंगा और live checking method भी बताऊंगा कैसे कैसे आपको check करना है कहां पर सारी चीज चेक करनी है बहुत सारे students को मैंने देखा है charger लगाते हैं 5 volt input में देखते हैं और फिर VBAT पर चले जाते हैं direct check करने के लिए यखिनन VBUS जो है उसका 5 volt input supply है और ये line जो है हमारी आगे जाकर के VBAT बनकर बैटरी connector पर आती है जिसको हम charge out भी गोलते है बट फ्रेंड्स ये Qualcomm के अभी के जो set चल रहे हैं इसमें आपको voltage बिल्कुल नहीं मिलने वाला है अगर आप charger लगा के चेक करोगे तो कोई voltage आपको VBAT पर नहीं मिलेगा इसका एक reason भी होता है सारा चीत में step by step इस वीडियो में बताऊँगा बहुत ही detail में आपको समझाने ही कोशिश करूँगा diagram के throw भी समझाऊँगा live checking method भी बताऊँगा साथ ही साथ हमने कुछ एक छोट असा data sheet आपको बनाया है वो भी मैं आपको इस वीडियो में देगा यखिन मानी आप अगर ये वीडियो without skip करें सारा वीडियो अगर आप देखेंगे बहुत से handset आप charging के fault के related repair कर सकते हैं ये से solutions की वीडियो phone fix हैदराबाद, new phone fix हैदराबाद हमारे दोनों YouTube चैनल है जागर आप देख सकते हैं काभी सारे वीडियो से और डेली हमारा class live चलता है जो के facebook पर phone fix HYD के नाम से अगर आप facebook पर जाएंगे तो daily का live class आपको देखने मिलेगा जो student का काम होता है तो facebook पर live daily post करते हैं तोगे friends phone fix हैदराबाद एक ऐसा इंडिया का institute है जहाँ पर सिर्फ टीचर ही नहीं students काम करते हैं आपको देखना है उनका काम हमारा facebook page हमारे whatsapp status को follow करी आप आपको यहाँ पर बहुत कुछ सीखने मिलेगा तो चले friends देद ना करते हुए मैं step by step आपको लेके चलता हो अपने PC के screen पर और यहाँ पर camera के थो मैं आपको बताऊंगा आपको और उसकी notification मिल जाएगी तो वीडियो बिलकुल skip ना करें और पूरा वीडियो एक बार जरूर देखें और next batch हमारा 27 December से है जिसका booking चल रहा है अगर आप सीखना चाहते हैं अच्छे लेवल पे circuit लेवल पे hand skill लेवल पे पूरा chip लेवल लेवल मदरवोट का काम करना चाहते हैं जाइन कर सकते हैं फोनफिक्स हैदरावाद यहाँ पे नंबर स्क्रॉल हो रहा है डिस्प्ले पर वाट्सप करके लेचकते हैं चलिए फ्रेंड शिरू करते हैं वाच का वीडियो इससा आप देख सकते हैं सबसे पेले यहाँ पे मैं आपको बैटरी करनेक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं इसमें charger ने यहां पर दिखाने के बाद कोई यहां पर निकाल कर बताने कोशिश करूंगा आपको चार्जर लगाकर देख सकते हैं चार्जर में निकाला है बैटरी अलड़ी कनेक्ट है जैसे कि आप देख सकते हैं यह देख सकते हैं फिट से मैं यहां पर देख सकते हैं चार्जर लगाया है कोई भी यहां पर एंपियर लिफ्ट नहीं कर रहा है और यहां पर डिस्प्ले पे लोगो बगारा क का V bus point पे आपको 5 volt चेक करने होते हैं कि 5 volt आ रहा है के नहीं आ रहा है तो यह इसका डिस्प्ले का यह इसका नीचे का सब बोट से connector उपर आता है यह connector है और यहाँ पर बैटरी लगवी है तो बैटरी तो मैं यहाँ से हटा देता हूँ फिलहल के लिए यह देख सकते हैं यह सब बोट से connector आ रहा है नीचे से तो सबसे पहले यह देखना होता है आपको कि यह नीचे जो charger हमने लगाया है इस वाले charging pin से क्या 5 volt इन होकर कर इस connector से होते हुए इसको FPC connector बोलते हैं हम या पता भी बोलते हैं जो board to board connect होता है यहाँ पर आने के बाद इस में आपको 5 volt आना चाहिए और इसका जो 5 volt है वो आपको यहाँ पर यह वाले test point पर मिल जाता है सबसे पहले यहीं पर हम देखेंगे कि 5 volt यहाँ पर मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर हम black probe को ground करेंगे और multimeter को रख लेंगे DC 20 में देख सकते हैं DC 20 में मैंने रख लिया है तो अभी black probe ground कर देंगे और red से हम check करेंगे यह देख सकते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर 5 volt प्रॉपरलि हमको मिल रहा है यहाँ पर मैंने connect किया हम diagram use करते हैं तो diagram use करके हम देखेंगे कि यहां से यह volt कहां जा रहा है और इसमें जो charging AC है इसमें तो इसका charging AC है यह वाला charging AC है जैसे कि आप देख सकते हैं PM660 इसी के अंदर इसका charging AC है और यह एक power AC भी होता है यह main power AC भी है जैसे कि यहां पे देख सकते हैं crystal इसमें यहीं पे लगा है 38.4 MHz का अभी 76.8 अभी latest में आ रहा है 5G वगारा में तो यह इसका main power AC हो गया जहां पे यह सारे coils लगे होते हैं इस तरीख है के यह तो हो गया mobile को on करने के लिए coils होते हैं सारे bug coil वगारा और यह होता है PM660 L यह इसका होता है light और graphic IC, audio IC यह वाली होती है तो अभी हमको जो काम करना है इस वाली IC में देखना है कि क्या कोई supply missing है क्योंकि sense भी नहीं हो रहा है और ना यह हमारा उपर display पे logo अगरा आ रहा है बट handset हमारा on है on condition में भी नहीं logo show कर रहा है ना तो यह burn condition में logo show कर रहा है तो सबसे पहले हम यह charging pin से start करेंगे और charging pin की जो supply है यहाँ पर कहां से कहां जा रही है इसको हम diagram follow करते हैं तो चलिए सबसे पहले ले ले लेते हैं मेरे पास इसका schematic यहाँ पर खुला हुआ है जैसे कि आप देख सकते हैं तो यहाँ से start करते हैं charging pin से तो यह circuit diagram मैंने open किया है यह इसका layout है यहाँ पर V bus देख रहे हैं आप यह इसका test point होता है V bus TP26 इसका test point है यहाँ से हमको start होती लें तो यह इसका connector है J1303 तो यह test point के बाद यह कहां पर जा रहा है हमको कोई idea नहीं है और अगर मैं आपको hardware solution के throw बता हूँ तो यह hardware solution है इसके throw भी आप देख सकते हैं यहाँ पर तो अगर आपको idea है तो आप circuit diagram से भी आप repair कर सकते हैं यहाँ पर जो J1303 हमारा connector है यहाँ पर आके J1303 आप यहाँ पर डाल करके directly हमारे LCM connector तक हम पहुँच सकते हैं मतलब नीचे से जो support का connector है FPC connector तक हम पहुँच सकते हैं यह सब FPC connector होता है और यह देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा V bus है side में आ रहा है 41 number pin मतलब एक number जहाँ से start होगी तो एक number कहां start होगी इसकी यहाँ पर तो एक number यहाँ पर है तो यहाँ से यहाँ तक आपका जो हो जाएगा 20 pin यहाँ पर है एक side और यहाँ पर 21 से लेकर करके 40 तो 40 number जो है हमारा यहाँ पर V bus का 41 number pin है side का pin जो हमारा side का pin होता न यह वाला हमारा V bus का pin है तो यहां से भी हम देख सकते हैं V-Bus यहां पर है और इसी तरीकर से अगर हम हाड़वेड सलुइशन में भी देखेंगे तो यह आप हाड़वेड सलुइशन के थ्रो भी आप रिपेर कर सकते हैं अगर अगर आपके बाद प्रॉपर इसकामेडिक की नालेज होगी तो आप बहुत अच्छी तरीकर से रिपेर कर सकते हैं यह देख सकते हैं यह साइड में जो देख रहे हैं आप यह दो पीने यहां पर आपको पांच वोल्ट मिलेगा उसके बाद यह वाला जो टेशप पॉल्ट है यहाँ पे 5 वोल्ट जाएगा उसके बाद इस केपेसिटर से होते हुए यह OVP से होते हुए यहाँ पे एक केपेसिटर इनपूट और उट पूट में मिलेगा और यहां पे भी एक पैरलल में कैप लगके है उसके बाद दो सीरीज में कॉईल है और यहां से होकर कि यह वोल्टेज जो चला जाता है आपका सीधे सीधे चार्जिंग आइसी में जो कि हमारा मेन पावर है PM660 यहां पे देख सकते हैं इस वाले कैपसिटर में आपको 5 वल्ट जाना चाहिए तो एक बार यहां पर भी चेक कर लेते हैं कि 5 वल्ट आ रहा है के नहीं अगर यहां पे नहीं आता है तो हम फिर इसके आगे की तरफ इस तरफ से भी जा सकते हैं यहां पे भी जा सकते हैं यह पता मैंने यहां पे लगा लिया है और हम charger लगाएंगे और charger लगा करके यहां पे जो IC है हमारी तो इस वाले capacitor में जो नीचे से दूसरा capacitor है coil के बाद यह वाले capacitor पे 5 फोल्ट आना चाहिए यहां नहीं आता है तो फिर हम यहां से लेकर के जो हमारा FPC का connector है यह connector के बीच में कोई problem हो सकती है और बीच में जो OVPIC लगी है यहां पे लगी है जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पे OVPIC लगके है इसके बारे में हमाँ जानेंगे तो सबसे पहले एक बार यहां पर हम charger लगा लेते हैं और charger लगा कर चेक कर लेते हैं पांच वोल्ट यहां पे तो हमको मिल रहा था जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर पांच वोल्ट यहां तो आ रहा है तो एक बार इस capacitor पे भी चेक कर लेते हैं यह वाला जो capacitor है हमारा तो यह IC के side में हमको चेक करना है तो यहां पे देख सकते हैं कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है यह देख सकते हैं यहां पर यहां पर मैंने ground भी लगाया यहां पर देख सकते हैं कोई वोल्टेज नहीं है यहां पर तो मतलब यहां पर वोल्टेज नहीं आ रहा है अगर मैं JR की बात करूँ तो charging pin remove कर देंगे और यहाँ पर हम JR भी चेक कर लेंगे क्या track हमारा सही है कि नहीं है तो multimeter को रखेंगे बीप range में बजर range में और इसका JR भी हम चेक कर लेते हैं यहाँ पर देख सकते हैं black से चेक करेंगे और red को ground करेंगे तो यह हमारा V bus का पीने जो के यहाँ पर 560 आ रहा है अगर आप black से चेक करोगे और पल्टा के probe चेक करोगे आप तो यहाँ पर oil या फिर 1000 से ज्यादा आएगा इससे ज्यादा जेख सकते हैं 1600 के आसपास आ रहा है मतलब यह line तो हमारी okay है और V bus जो हमारा यहाँ पर मिलेगा अब इसके बाद फ्रेंट्स यहाँ से इस OVP में यह voltage जाता है तो input में उसके बाद output में देखेंगे और यह OVP जो है फ्रेंट्स इसके अंदर 12 गुले होते हैं तो इसके भी बारे में हमाँ जानेंगे अगर bypass करना है तो क्या करना है अगर bypass नहीं करना है तो क्या करना है यह भी देखेंगे क्योंकि IC के पास हमारा 5 बड़ नहीं मिल रहा मतलब यहीं पर कहीं पर गड़बड है मतलब या तो इसके input में यह voltage नहीं जा रहा है या तो फिर यहां से ओठी नहीं हो रहा है सबसे पहले यहां से हम pull testing करेंगे और यहां से देखेंगे कि यहां पर कहीं पर इसकी supply beep मार रही है नहीं मार रही है तो कैसे करेंगे तो अगर आप hardware solution follow करना चाहते हैं follow करिए या फिर यहां से आप आप diagram भी follow कर सकते हैं तो बीच में आपको यह सारा एक test point मिलेगा TP 20 मिलेगा फिर आप देखोगे तो इस तरीखे की एक OVP IC मिलेगी OVP का number देखेंगे तो आप 1301 नमबर है अगर layout में जाके देखोगे तो आप 1301 यहीं पे लगी है जैसा कि आप देख सकते हैं चोटी सी IC है बट इसको नजर अंदाज कर देंगे तो फिर आपका handset रिपेर नहीं होगा तो यह एक IC है OVP इसके बारे में जानेंगे जिसमें आप देख सकते हैं 12 गोले है इस तरीखे का आपने देखा होगा OVLO, ओवर वल्टेज, लॉकाट यहां पे एक पीन होती है AC OK, एड़ेप्टर, करेंट OK यह भी यहां पे एक टेश्मेंट लिया गया है इनेबल को डिरेक्ट गिराउंड कर दिया है 3 पिन गिराउंड है 3 input, 3 output है तो फ्रेंड्स में यह जो AC है अगर आप इसको निकाल कर अगर बाइपास करना चाहते हैं तो यहां से यहां तक आप जंपर कर सकते हैं बाइपास करने के लिए यह तीन गोले इज़र से इधर मिला दीजिए या AC को बनाना है तो क्या करना है अगर इसी में फाल्ट आ जाए या AC खराब हो जाए शॉर्ट हो जाए कोई सप्लाई ब्रेक हो जाए यहां पर देख सकते हैं यहां पर एक डिवैडर सर्कुट बना है R1 1 मेगाउंस का है और R2 जो है 470 K का एक यहां पर एक High Value के दो रेजिस्टर यूज़ करकर यहां से डिवैडर सर्कुट बना करके एक 0.6 का या 1 वल्ट के आसपास यहां पर C1 की पिन पर इसको वल्टेज मिलता है अगर कभी यहां से वल्टेज ज्यादा आ जाए तो यह वल्टेज को आटपुट नहीं होने देंगी तो फ्रेंड्स अभी सबसे पहले हमको यह देखना है कि इन्पुट में इन्पुट में जो C23 2711 जो केपसिटर है जो कि अगर इसमें बात करें 2711 यह वाला केपसिटर जो हमारा 2711 है यह वाला केपसिटर 2711 है इसमें हमारा वल्टेज जाना चाहिए पांच वॉल्ट या फिर 2702 यह भी इसके लाइन में ही है या फिर यह वाला केपसिटर हो या यह दोनों पे भी आपको यह वाला हो या यह वाला दोनों पर आपको पांच वोल्ट पहले मिलने चाहिए तो एक तो हम कूल टेस्टिंग कर सकते हैं और कूल टेस्टिंग करके यह देख लेंगे तो यह देख सकते हैं यहां से यहां तक भी पा रही है उसके बाद यहां पर भी यह सही है मतलब यहां से यहां तक track तो यह इसका सही है और एक बार यह भी देख लेते हैं कि अब यह देखेंगे कि track तो सही है यह 5 volt हमको जो यहां पे मिल रहा था अब इन दोनों capacitor पे मिल रहा है के नहीं मिल रहा है तो मैं यहां पे आपको hardware solution में भी बता दूँगा तो अब हम आ जाएंगे OVP के पास वीडियो अच्छे से देखिए बहुत कुछ सीखने मिलेगा इसमें क्योंकि charging related fault है 5 volt V bus का आपका पहले IC में जाना चाहिए इसके बास sensing line ने भी बहुत सारी होती है वो भी आपको check करना होता है अगर वो भी fault है तो यहाँ पे friends आप देख सकते हैं यह दोनो capacitor यहाँ लगके है और यहाँ पे बनता है इसका divider circuit divider circuit बनने के बाद C1 की जो पीन है हमारी यह वाली पीन जो है हमारी AC OK की पीन होती है और OVLO की पीन जो है हमारी C1 की और B1 की AC OK तो यहाँ पे हमको voltage मिलना चाहिए 0.6 के आसपाज यहाँ पे जाना चाहिए दो register के throw और AC OK पे देखेंगे तो कोई भी voltage यहाँ पे नहीं मिलना चाहिए तो पहले तो हम यहाँ का 5V देखते हैं C22, C2702 में या 2711 में तो मैं यहाँ पे charger लगा लेता हूँ और multimeter को कर लेते हैं DC20 में कि 5V पहले OVP में इन हो रहा है के नहीं हो रहा है यह देख लेंगे तो यहाँ पे चलिए charger मैंने लगा लिया है देख सकते हैं charger मैंने यहाँ पे लगा लिया है properly connect कर लिया है अब सबसे पहले 5V चेक करते हैं कि इस IC में जा रहा है कर नहीं जा रहा है क्योंकि यहाँ तो हमको 5V मिल रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके बाद यह जो capacitor है इसमें देखना है तो यह वाला हमारा 5V यहाँ पे भी मिल रहा है और अगर बात करें यहाँ बर तो यहाँ पे भी 5V मिल रहा है उसके बात फ्रेंट्स यह दोनों कैप पे तो मिल रहा है याने यह जो हमारे दो capacitor यहाँ पे 5V मिल रहा है अब हम इन registers के पास देखेंगे R1310 R1310 जो के 1MHz का यहाँ पे भी 5V मिलना चाहिए और एक साइट पे इसके यहाँ पर एक और register लगा है जो के parallel connection में है hold on जिसको हम बोलते हैं जो ground के साथ connected है R1311 तो इन दोनों के बीच में हमको divider voltage मिलना है और यहाँ पे अगर चेक करेंगे तो 5V मिलना है तो इसके बाद यहाँ पे output में भी देखना है जैसे 5V तो अब यह output में जो cap है यहाँ पे भी हमको 5V मिलना है एक साइट तो इदर का ground होगा लेकिन outside में यहाँ पे देख सकते हैं कोई voltage नहीं है इसके बाद यह दोनों coil series में लगे हैं यहाँ पर इसमें भी कोई voltage नहीं है देख सकते हैं यहाँ तो 5V है बट इसमें input नहीं हो रहा है मतलब IC से in होकर के यह out नहीं हो रहा है तो इसमें क्या reason है अगर आप इसको bypass करना चाहते हैं तो सीधा यहाँ से एक jumper लेकर यहाँ दे सकते हैं लेकिन friends अगर आप इस CIC को बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं दो register यहाँ पर लगके हैं जिसको हम 13-11 और 13-10 के नाम से जानते हैं यहाँ पर location जो है 13-11 और 13-10 है और यह दोनों register जो है 13-10 और 13-11 यह यहाँ पर OVLO की line में लगे over voltage lockout तो friends यहाँ पर ज्यादा voltage आ जाए यहाँ पर इस pin पर C1 में तो यहाँ से यह out नहीं होगा voltage तो यहाँ पर यह जो होता है इसका trigger होता है यहाँ पर 0.6 से 1 volt के आसपस आपको मिलेगा और यहाँ पर friends AC OK पर कोई voltage नहीं मिलना चाहिए जो के B1 की pin के पास एक test point है और अगर हमारा TP 36 तो यहाँ पर तो हमको 5 volt नहीं मिल रहा है input में तो मिल रहा है और यहाँ पर देखेंगे क्या यहाँ पर 0.6 के आसपस voltage मिल रहा है तो आप इसको IC निकाल के देखना हो तो वहाँ देख सकते या फिर इन दोनों registers के पास जो हमारा 13-11 का register है उसके एक side तो ground होगा और इस सरफ आप देख सकते हैं तो 13-11 जो register है हमारा यह उपर वाला register है तो यह जो उपर वाला register है friends यह हमारा 13-11 है तो इसमें एक side ground होगा एक side voltage आना चाहिए तो ground किदर होगा तो मैं यहाँ से charging pin निकाल देता हूँ तो सबसे पहले ground confirm कर लेते हैं कि side में ground है अगर आप direct भी voltage check करना है तो कर सकते हैं बड़ मैं आपको step by step सिखा रहा हूँ यहाँ पर ठीके तो यहाँ पर यह देख सकते हैं इस side में यह ground है और इस side में अगर आप देखोगे तो 580 के असपास यहाँ पर GR मिल रहा है अब हमको जो voltage मिलना है यहाँ पर मिलना है हमको voltage जो के हमारा 0.6 के असपास होता है और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 5 volt मिलना चाहिए 1 mega ounce का यह वाला register होता है और इस side में यह देख सकते हैं यहाँ से pin अंदर जा रही है यहाँ से दिखरा होगा आपको तो यहाँ पर जो मिलना चाहिए 0.6 के आसपास आपको voltage मिलना चाहिए चलिए आप charger लगा लेते हैं और इसको DC20 पर कर देता हूँ और देखते हैं क्या voltage हमारा यहाँ पर ड्रॉप होके मिल रहा है के नहीं मिल रहा है तो इस IC को bypass भी आप कर सकते हैं मैं बता रहा हूँ आपको बट इसी को बनाना हो तो क्या करना है क्योंकि circuit को बनाना होता है bypass करना नहीं होता है तो यहाँ पर देख सकते हैं 5 volt तो आ रहा है यहाँ पे भी 5 volt आ रहा है और इस register के इस side में देखते हैं देख सकते हैं यहाँ पे भी 5 volt आ रहा है यहाँ पर और इस side में अगर देखे हम तो देख सकते हैं यहाँ पे 2 volt के असपास आ रहा है और अगर इस register को देखेंगे यहाँ पर यहाँ पे 2.3 मिल रहा ह मतलब यहां पर डाई वोल्ट के असपास मिल रहा है यहां पर मिलना चाहिए है 0.6 से 1 वोल्ट के असपास तो यह वोल्टेज ज्यादा मिल रहा है और यह वोल्टेज अगर इतना अगर इसकी C1 की पिन पे जो हमारी C1 की पिन है OVLO over voltage lockout तो यहां पर अगर ज्यादा voltage मिल जाए तो यह IC यहां से वोल्टेज को output होने नहीं देगी तो अब हम को करना क смотреть यहां से voltage ज्यादा आ रहा है क्योंकि यहां पर रेजिस्टर्स में अगर से कोई रेजिस्टर खराब हो जाए तो यहाँ पे वल्टेज ज्यादा इन होगा और यह जब ज्यादा वल्टेज इस OVP को मिलता है तो वो यहाँ से वल्टेज आउट नहीं करती है देख सकते हैं, इन्पुट में तो वल्टेज मिल रहा है लेकिन आउट्पुट में वल्टेज नहीं मिल रहा है इसके अलाव friends अब इसका जो हमारा इनेवल पी इसका B1 जो पीन है AC OK जिसमें TP 36 जो है इसका test point है तो TP 36 कहाँ पर है यह देख सकते हैं उपर यह TP 36 है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं friends यह TP 36 है हमारा तो जब यहाँ चार्जर लगाते हैं तो यहाँ पर कोई भी voltage नहीं मिलना चाहिए बट यहाँ पर आप देख सकते हैं 1 volt के आसपस यहाँ पर voltage मिल रहा है मतलब यह IC में जो input हो रहा है voltage हमारा OVLO का ज्यादा voltage हीन होने के कारण यहाँ पर इसकी जो हमारी AC OK की पीन है यहाँ पर 0 voltage आना चाहिए बट यहाँ पर 1 volt के आसपस मिल रहा है मतलब यहाँ पर कोई problem है तो अब यह दो registers जो है इनका value हम चेक करेंगे चुँकि यह divider circuit के throwee voltage कम ओकर 0.6 यहाँ पर मिलता है तब जाकर के इसके output में voltage मिलेगा input में तो आ रहा है बट output में नहीं आ रहा है अब हम यह दोनों का registers का value देखेंगे तो charging pin यहाँ से मैं remove कर देता हूँ और अब हम इन registers का value चेक करेंगे तो register जो है हमारे high value के है तो नीचे का जो register उपर का जो register है हमारा सबसे पहले R1311 R1311 की अगर बात करें तो यह वाला हमारा parallel में है जो के 470K का register है तो यहाँ पर हम रख देंगे इसको 200K पर या 2 mega ounce पर भी रख सकते हैं तो इसको एक बार चेक कर लेंगे उपर का register क्या value का मिल रहा है हमको यह देख सकते हैं यहाँ पर नार्मली 230 के असपास बता रहा है और अगर मैं बजर में इसको चेक करूँ तो यहाँ पर ओयर आना चाहिए क्योंके high value का register होगा तो कुछ value नहीं आएगा बट यहाँ पर देख सकते हैं 1600 ohms के असपास यहाँ पर अब value आ रही है तो इतना value का नहीं आना चाहिए हमको यहाँ पर जो रजिस्टर मिलना चाहिए 470K का register होना चाहिए एक बार 1310 भी देख लेते हैं जो के हमारा 1310 है नीचे वाला register जो के 1 megaohms का होना चाहिए तो इसको 2 mega में रख लेंगे और इसको हम चेक कर लेंगे यहाँ पर देख सकते हैं megaohms में अगर हम चेक कर रहे हैं तो 265 के असपास यहाँ पर शो कर रहा है तो friends यहाँ पर जो पहले जो register हमको उपर वाला जो परलेल का जो register है यह वाले का value बहुत कम मिल रहा है 1600 के असपास यहाँ पर value मिल रहा है तो यह register का यहाँ पर problem होगा क्योंके 470K का यहाँ पर register होना चाहिए तो अब एक high value का यहाँ पर register डालेंगे अगर आपके पास 470K का नहीं है तो आप 30K का 20K का 10K का या 2K का भी यहाँ पर register डाल सकते हैं तो यहाँ पर होगा क्या फ्रेंट्स यह दोनों मिल करके एक divider circuit बनाएंगे और voltage यहाँ पर IC को देंगे इसी चीज़ को अगर मैं यहाँ पर यहाँ पर आपको screen में बताना चाहूंगा यह देख सकते हैं यह देख सकते हैं यह हमने screen में आपको बतानी कुछिस की हैं जब आप charger लगाते हो तो यहाँ पर test point मिलेगा इस गोड में उसके बाद यह 5 वोल्ड सीधा IC में चला जाएगा OVP में 3 pin में input में 1 cap मिलेगा फिर यही V bus के नाम से out होगा तो 5 वोल्ड मिलेंगे output में भी एक cap मिलेगा यहाँ पर हमको voltage नहीं मिल रहा है बट यहाँ पर मिल रहा है इसके अलावा यह दो register में हम देख रहे है यहाँ तो 5 वोल्ड मिल रहा है बट यहाँ पर हमको 2 से 2 वोल्ड मिल रहा है इसके कारण यहाँ पर जो है हमारा इसी काम नहीं कर रहा है यह ACO के पर हमको 1V मिल रहा है और यहाँ पर 2V मिल रहा है यहाँ पर 0.6 से 1V के असपास मिलेगा है तो ही यह IC इसको Output के लिए Voltage Release करेगी अधरवाइस इसको Lock कर देगी Over Voltage हो जाएगा यहाँ पर तो यह Lock Out कर देगी Out वाली Supply को Lock कर देगी तो यहाँ पर फ्रेंट्स प्राब्लम क्या है इसी लाइन में प्राब्लम है तो यहाँ पर हमको यह वाला जो Register मिला है यह वाला एक 400-500 Ohms का एक Register मिला है क्योंकि यहाँ पर 1500-1600 के असफ़ास value आ रही है तो फ्रेंट्स यहाँ पर हम इस वाले Register को निकालेंगे और यहाँ पर एक High Value का Register दालेंगे 2K, 20K, 10K का इसा कोई एक दूसरे बोड में चेक करते हैं निकाल करके यहाँ पर Register दालते हैं तब जाकर के यह voltage VBus के नाम से PM660 में इन होगा और यहाँ पर एक Boot Cab मिलेगा सीरीज में आपको जहाँ पर 4V और 8V मिलेंगे उसके अलावा यही लाइन हमारी VPH बन करके आगे जाती है और इसी से सारा Mobile On होता है आपका और एक लाइन वापस ECIC में वापस आती है VPH के नाम से और यहाँ से यह VBat बन करके यह Charge Out के नाम से यह Battery Connector पर जाती है तब जब आप Battery लगाओगे तो यहाँ से Battery ID से इसको Information मिलेगी कि Battery लग चुकी है तब यह VBat के Voltage रिलीस करेगा Otherwise यहाँ पर Voltage नहीं आएंगे इसके अलावा इसमें VBus की Sensing Line भी जाती है बहुत सारी लैने होती हैं आपको चेक करनी होती है VBat की Positive Negative Sense Line Current Sense की Positive Negative Lines Bat Sense और Current Sense की लैने बहुत कुछ होता है इसमें SPMI Clock Data की Supply जाती है CPU से तो बहुत सारी चीज़ें देखनी होती है तो यह मैं आज बता रहूँ आपको अगर इस तरह की OVP IC कोई आपके पास आजाए और यहाँ पर आपको Voltage नहीं मिलता है तो सीजा सीजा आप यहां से यहां तक Bypass भी कर सकते हैं यह तो हो गया Direct Solution यह तो मैंने दे दिया आपको Input से Output मिला देना है और 5V directly आप IC को देना है अगर आप IC को रिपेर करना चाहते हैं तो यहां पर फ्रेंट्स इन दोनों रेजिस्टरों को आपको देखना है 1 MbA और 470K का Divider circuit से आपको Voltage को Divide करके चेक करना है तो C1 की pin पे Voltage Divide होकर के आना चाहिए तो अगर आपको यहां पर अगर आप देखोगे तो यहां पर इस वाले रेजिस्टर पे आप देख सकते हैं यहां पर वोल्टेज हमारा Drop होके आना है जो के अभी 2.5V के असपस मिल रहा है तो यह उपर का रेजिस्टर जो हमको Low Value का मिला है क्योंकि यह Ground के साथ Connected है क्योंकि High Value का होना चाहिए जैसे कि आप देख सकते हैं यहां तो भी पा रही है यहां पे आप देखोगे तो 500 के असपस दियार आ रहा है तो यह वाला जो रेजिस्टर है हमारा जो के Mobile 500 चिलर का जो है Ohms का रेजिस्टर है जो के Value इसकी लीक कम हो चुकी है और इसमें जो Value का रेजिस्टर चाहिए 470 के का या 50 के का या 20 के का भी आप डाल सकते हैं तो सबसे पहले एक Scrap Board से मैं यहाँ पर एक रेजिस्टर निकालूँगा और यहाँ पर देखते हैं 10 के का एक रेजिस्टर निकालूँगा 20 के पर रख लेते हैं यह 10 के का ऐसा कोई रेजिस्टर देखते हैं यहाँ पर CPU के आज पास भी मिल जाते हैं तो यहां पर देख सकते हैं यह देख सकते हैं यहां पर मुझे 10K का रेजिस्टर मिल गया और अगर यह देखेंगे तो यह भी 10K का है और उपर का अगर देखेंगे तो 2.2K है तो आप इन दोनों में से कोई भी एक रेजिस्टर डाल सकते हैं तो मैं यह वाला 10K का रेजिस् क्योंकि फ्रेंड्स मार्किट में इस तरह के सेट आते हैं तो आप बाइपास कर देते हो लेकिन फ्रेंड्स IC का भी कुछ काम होता है यह ओवर वल्टेज प्रोडेक्शन IC है इसको बाइपास मत करिए ज्यादा अगर वल्टेज आ जाए तो चार्जिंग IC पावर IC डैमेज हो सकती है और सेट आपका डेड़ हो सकता है कस्टमर को अच्छी तरीखे से रिपेर करके दीजिए दुबारा कस्टमर आपके पास सेट लेकर आएगा अगर आपको सर्किट की नॉलेज होगी तभी आप इस तरीखे से रिपेर कर सकते हैं अब यह इसी तो आप बाइपास कर रहे हैं बहुत सारे हैंसेट में IC UK की लाइन CPU में जाती है तो उसको आप बाइपास करना मुश्किल है इसी लिए यह सारी चीज सीखनी होती है आपको तो यहां से मैं बोट पाहर निकाल लेता हूँ तो यहां पर फ्रेंट्स हम यह उपर का जो रिजिस्टर है हमारा 500 Ohms का 500 Ohms के आसपास तो अब हम यहां पर 10K का रिजिस्टर डाल के चेक करते हैं क्योंकि हाई वैलू का रिजिस्टर चाहिए थोड़ा बहुत वोल्टेज उपर निचे होगा तो चल जाएगा 470 का है यह अगर आप 10K का या फिर 20K का भी डालते हैं तो चल जाता है अराम से काम करिए कोई जलबाजी नहीं बाजो में प्लास्टिक का कनेक्टर है नीचे धियान रखके काम करिए तो यह रिजिस्टर हम अड़ा लेते हैं यहां से और इसको मैं चेक करके भी बताऊंगा आपको और यह वाला रिजिस्टर जो अभी जानना है हमको इसको एक 10 के का यहां पे डाल लेते हैं नीचे की जो पिन है अच्छी तरीकर से कनेक्ट होनी चाहिए तो यहां पे मैंने एक रिजिस्टर लगा दिया है जैसे कि आप देख सकते हैं अब इस वाले रिजिस्टर की भी वैलू चेक कर लेंगे जो हमने निकाली है यहां से अल्टिमेटर को बल्दर रेंज में रखेंगे और क्योंकि हाई वैलू का होगा तो यह वैलू नहीं दिखाना चाहिए बट यहां पे आप देख सकते हैं यहां पे यहां पे कोई वैलू नहीं आ रही है इसमें हो सकता है यह खराब हो चुका है खराब तो नहीं होना चाहिए क्योंकि तो अभी जो हमने रेजिस्टर डाला है यहाँ पर यह वाला जो कि यहाँ पर हम सेक करेंगे तो 10K के असपास जियार आना चाहिए तो देख सकते हैं 6.7 बता रहा है तो ठीक है और यह जो रेजिस्टर देख रहा है यहाँ पर High Value में भी रेजिस्टर की कोई Inhale नहीं आ रही है और अगर मैं इसको बजर में भी देखता हूं तो बजर में तो वैलू आनी चाहिए थी बत यहाँ पर भी वैलू कोई नहीं आ रही है देख सकते हैं जैसा कि तो हो सकता है यह register खराब हो चुका है कोई GR नहीं आ रहा है इसमें और यहां पे कोई GR नहीं आ रहे है तो चलिए इसको मैं भटा देता हूँ यहां से और इसको भटा करके अब हम चेक करते हैं हमारा 5 holt वीबस का जो है इन हो रहा है का नहीं हो रहा है तो एक बार इसको थोड़ा सा clean करके दिखाना चाहूंगा मैं आपको यह जो उपर वाला register है हमने replace किया है तो उपर वाले में एक बार GR भी चेक कर लेंगे सही से लगना चाहिए register तो buzzer range में है तो एक बार हम cool testing भी कर लेते हैं तो एक side तो ground है यह देख सकते हैं इस side में यहाँ पर 560 value आ रहा है एक बार हम यहाँ पर अभी charger लगा कर चेक करेंगे क्या हमारा output हो रहा है के नहीं हो रहा है voltage तो अभी यहाँ पर display का connector मैंने लगा लिया है अभी बैटरी नहीं लगया हूँ मैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर यह चेक करूँगा कि voltage हमारा out हो रहा है के नहीं हो रहा है अब से पहले DC20 पर रखते हैं multimeter को और charger लगाते हैं तो यह देख सकते हैं charger मैंने लगा लिया है और red probe से चेक करेंगे black को ground कर देंगे तो friends यहाँ पर हमारा 5 volt तो पहले भी आ रहा था जैसे के आप देख सकते हैं यहाँ पर भी आ रहा था 5 volt और यहाँ पर friends दो जगा पर आपको देखना है यह इसी ok पर देखना है कोई voltage नहीं आना चाहिए था यह देख सकते हैं पहले यहाँ पर 1 volt आ रहा था लेकिन अभी कोई voltage नहीं आ रहा है और यहाँ पर जो हमारा यह high value का register है यहाँ पर आप देख सकते हैं 1.6, 1.2 ऐसा voltage आ रहा है जो के पहले यहाँ पर अगर हम देख रहे थे तो 2 volt, 2 volt के असपास आ रहा था कोईल पर तो भी हमारा voltage आ चुका है और यहाँ पर भी हमारा voltage आ चुका है अब हम पीछे साइड में भी देख लेते हैं एक बार IC के यहाँ पर जो हमारा यह नीचे का क्याप था इस पर voltage नहीं आ रहा था पहले तो यहाँ पर मैंने ground लगा दिया है और इस पर चेक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर भी हमारा voltage आ चुका है तो अब फ्रेंट्स जैसा के यहाँ पर हमने diagram में भी आपको बताया input और output में voltage आ चुका है यहाँ पर ही problem था इसका जो के यहाँ पर धाई वोल्ट आ रहा था पहले अब हम बैटरी लगाएंगे और बैटरी लगा करके charger लगा करके चेक करेंगे क्या हमारा problem solve होगा के नहीं होगा और यहाँ पर फ्रेंट्स देख सकते हैं मैं यहाँ पर charger लगा रहा हूँ देख सकते हैं फ्रेंट्स हमारा problem solve हो चुका है और यहाँ पर हमारा दिस्प्ले आ चुका है और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर 1.7 के असपास एंपियर ले रहा है तो friends इसमें बताने का आपको मकसद ये था कि हमेशा OVP बाइपास करना ही solution नहीं है आपको देखना है कहीं पर divider circuit तो ही दिया है कितना voltage इन हो रहा है क्या value के resistor पहले से लगए है और हम कितना value का हम उसको register को replace कर सकते हैं एक बार अप सेट को on भी करके बताता हूँ हाला के for while तो on condition में ही है but problem ये friends charging related fault तो अभी इसमें आप देखोगे तो charging भी कम है battery में तो यहां पर एक बार on कर लेंगे और on करके check करेंगे कि इसमें charging कितनी है क्योंकि 3% तो बता रहा है तो charging भी कम है क्योंकि charging ना होने करण charging पूरी low हो चुकी है तो एक बार इसको हम on condition में भी आपको बता देता हूँ तो ये step by step आपको देखना है सारी चीज़े अगर आप step by step करेंगे तो बहुत easily इसको repair कर सकते हैं चार्जिंग हो रही है तो तक मैं आपको यहां पर बता देता हूँ एक बार mobile on होने तक जो charger पे लगा है मेरा mobile on हो रहा है तो ये जो feature circuit आप देख रहे हैं इसको अच्छे से समझिए इस तरीखे का circuit आप भी बना सकते हैं बहुत easily रेख सकते है friends यहां पर हमारा mobile on हो चुका है और यहां पर charging का percentage आपको आ चुका है और 8% अभी बता रहा है 3% से 4% मैंने on करने पे थी और अभी तक 8% हो चुकी है तो friends जैसा के आप देख सकते हैं यह circuit आपको समझाने के लिए हमने बनाया है ओवर वल्टेज लॉपाट की जो लाइन है इसको ज़रूर देखिए अगर आपका charging लगाने पर charging शो नहीं हो रहा है sensing लाइन भी होती है media tech में कुछ अलग होती है VCDT charge audio के लाइने होती है और Qualcomm में आपकी INT लाइन होती है DMDP, USB, ID की लाइन होती है CC1, CC2, Type-C में होता है और हमेशा फाल्ट एक जगे से नहीं आता आपको देखना है यहाँ पर हमने एक थोड़ा सा कुछ बताने की कोशिश की है इसमें और भी लाइने होती है DMDP और USB ID की लाइन होती है यहाँ पर हमने वो बनाई नहीं है यहाँ पर जो फॉल्ट मिला फ्रेंट हमको 470 KK रेजिस्टर गा तो यह रेजिस्टर आपको चेक करने है डिवाइडर सर्कुट से कितना वोल्टेज जा रहा है AC OK पर कोई वोल्टेज नहीं आना चाहिए अगर यहाँ पर वोल्टेज मिल रहा है मतलब OE, OV, LO ओवर वोल्टेज लाइन में प्राबलम हो सकती है तो यह फ्रेंट्स तीन गोले इसके इंपुट में है और तीन आउटपुट में है अगर आपको यह सारा तांज्याम नहीं करना है सिर्फ डिरेक्ली वाइपस करके कस्टमर को देना है तो इस केपेसिटर से इंपुट के केपेसिटर से आउटपुट के केपेसिटर को बस जमपर लगा देना है या IC निकाल कर यह 6 गोलों को जमपर लगा दीजिए यह वोल्टेज आपका चला जाएगा पावर हैसी में फिर घुट के आपप पर ओल्टेज चेक कर लिजिए बैटरी लगा करके वी बैट पर ओल्टेज चेक करें तो फ्रिंट्स इस तरीका से तो भी आपका fault आ सकता है charging related तो यहाँ पर friends से जो था हमारा V bus जो है इन तो हो रहा है FPC से उपर के main board में बट यहाँ पर friends से यहाँ पर V bus जाने के बावजूद भी अगर यह circuit अगर आपका problem में रहेगा तो output या इसी नहीं निकालेगी यह हमको बताना था आपको वीडियो अच्छा लगा तो जबर नीचे comment करके बताइए और वीडियो देखना चाते हैं तो किन topic पर वीडियो देखना चाते हैं नीचे comment करके बताइए और हमारे channel पर काफी सारे वीडियो से उसको देखिए और अगर आप ट्रेनिंग लेना चाहते हैं फोन फिक्स हैदरवास से तो हमारे पास आ सकते हैं डिसेंबर 27 से हमारा बैच है बुकिंग चल रहा है तो यहाँ पर आकर किया आप काम सीख सकते हैं 20 दिन की ट्रेनिंग होती हैं बेसिक से अडवांस लेवल तक हम काम सिखाते हैं A to Z complete knowledge आपको देते हैं circuit हो या hand skill का काम हो CPU हो, black pasted हो, white pasted हो double lecker हो, one plus के set हो सारा कुछ आपको live हम दिखाएंगे यहाँ पर तो आप आ सकते हैं अपने faulty mobile लेकर के आईए, एक अच्छा issue चुनिए हमारे पास limited बच्चे होते हैं 10-15 बच्चे होते हैं, ज्यादाव इस्टुनिट को आपको नहीं ले रहे हैं friend, limited students को ले रहे हैं, ताकि अच्छे से उनको सिखा पाएं यहाँ पर MMC change, UFS change UFS programming भी आपको बताएंगे, easy check MP tester, UFI box के साथ तो जल्दी से phone उढ़ाइए अगर आपको proper knowledge नहीं है अच्छे से काम सीखना है तो call करिए, whatsapp करिए, detail ले लीजिए वीडियो अच्छा लागा तो like करिए, share करिए जरूर मिलते इसी तरह से किसी next video में तब तक के लिए, thank you very much